को मैं मन्द संचालन करने जा रहा हूँ मेरा नाम सोरभ है मैं बार्मी कक्षया का छात्र हूँ सबसे पहले सबको मेरा नमस्कार अम मैं सुविचार के लिए अर्मान को सात्वी कक्षया से बनाना चाता हूँ जिन की प्रस्तूतियां है वो आगे आजाएं यहां बेर साही बिटा आजाएं बॉर्ण दूलस्यू माई नेम इजमान आईविजिन संच्प्ला साइश्टी के छोट काम करो ऐसे की पहचान बन जाए चलो ऐसे की निसान बन जाए और जिन्दगी तो हर कोई काट लेता है अगर दम है तो जीओ ऐसे की मिसाल बन जाए अब मैं कविता के लिए जोती को सात्वी क्लास से बुलाना चाहूंगा जो लड़ने आए है मैं तो उन्हें हरा दो हाँगा जान्यवाथ जो मेहनत पर भरोसा करते हैं वो किस्मत की बाते कभी नहीं करते हैं अब कविता के लिए सुदेश को खुलाना चाहूंगा जनम पर घबराने वालो बेटा जलम ले इतराने वालो बेटी नहीं तो मान नहीं होगी नव जीवन को यान नहीं होगी नव जीवन लुपी कह गमले पर गहरे गाव ने करो इतने दुनिया बदल रही हैं आर्माल बदल भसक्रेश बैटा-बैटी अब मैं खबरों के लिए प्रिया को बार्वी कट्सें सिप्लाना चाहता हूं कि अज़िए प्रिक्षा में दो हजर बाइस के परसंट पत्र में पूछे बत्रिस वाग चार में मामुल मामुली वदलाब निवक्ष के साथ निशान हरियान लोग से सेवा योग ने वापिस दी पीजीटी भरती अब अन्य विग्यापन होगा जारी पार्टम मुशे विजाले CIT बंजीकर UGPGF अन्य प्रोग्राम में लाख से अधिक छातरों ने किया अवेदन हरियाना विंडर पश्चिन वीभोक्ष का दूसरे दिन दी बाईश पारा गिरा नो तपा आज से जाने आगामी मोशन का हाल पार्टम दहिया का निदन रागनी को गाउं के बीस्तर लाने वाले गायक ते लोग गायक और खरियान में चुनसीदी को जीवन रखा आप अपना पविश्य नहीं बदा सकते लेकिन आप अपने आदतों को बदा सकते हैं और निष्चित रूप से आपके आदते आपका पविश्य बदल देंगी जी के क्योस्तन के लिए स्वाती दस्वी क्लास को Good morning to all of you, my name is Swati, I'm reading 10th class I'm GK, some question I ask some I will ask some GK question I will ask some GK question Maharana Pratap की माता का क्या नाम था? Raitan Swat, Jeminta वाइ Maharana Pratap की पिता का क्या नाम था? Udha Singh Raitan Swat, Udha Singh Udha Singh की कितनी पत्निया थी? Jeminta Raitan Swat, Jeminta Maharana Pratap की पित्तर का क्या नाम था? Amar Singh Maharana Pratap की पत्निया के नाम बताओ पत्नियों के नाम बताओ Ajabti Vaisa और Pulkवद Ajabti Vaisa और Pulkवद मेवाण की राजानी क्या थी? Jiktaur Aqbar का जनम कब हुआ? Aqbar का जनम कब हुआ? Aqbar का जनम का बताओ 15146 Aqbar का जनम के बताओ बोच गर्थ क्या है ? आग! राइ्च वैंसर यान य हुण सुधिय वनस का सबसे प्राप्ति सासक कौन सा हुआ? परताप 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 महराना परताप थैंक यू अब जो प्रिंसिप असर ने बीच मीन ठार विश्चे के लिए जारी किये ते उसके लिए मन्जु मैं मैप्स के लिए प्लीज मैप्स के लिए सभी समानित सुधस्यगंड और प्यारे बच्चो हर पतन जानती है कि उसे कच्रे में जाना है लेकिन उससे पहले उसे आस्मान चुकर दिखाना है सभी बच्चों ने बहुत ही अच्छा किया और जोती एक बार फड़ी हो जाए जोती देखें आपको याद होगा पिछले साइस बच्ची ने मंच पे आने से मना कर दिया था और हमने लाइन में जाकर के इसके पास प्रेयो करके वहीं से इससे दो लाइन बुलवाई थी और आज इस बच्ची ने खुद कहा कि ये मंच पे आएगी और इसने यहाँ आ करके पूरे आतम विश्वास से अपने कविता सुनाई है हाउस एक्रिपिटेस का ये लाग है कि जो सरुने शुरू की है कि उसे बच्चों को आतम विश्वास बढ़ाने का एक मोका मिलता है जोड़दार तालिया में जाइए विश्वास हम विशे का काम शुरू करें उससे पहले मैं आपको याद दिला दू कि हमें बेस्ट स्टूडेंट और बेस्ट क्लास का जो होड कहा था वो शरीवार को वित्रित के जाएंगे उसके लिए मैं एक बार सभी कख्षा इंचार्जे से अनुरोद करूँगी कि आज जब क्लास में जाएं तो अपने कख्षा के पाच-पाच अच्छे बच्चों को कर्पया ध्यान में कर लें पाच या कुसी को लगता है कि मेरी क्लास में पाच से ज़्यादा बच्चे भी अच्छे हैं तो ज़्यादा की भी नाम दे सकते हैं अगर वो चाहें तो उनके बच्चों के नाम आज बच्चे लेने के लिए आएंगे आपके पास में तो आप क्रपया कख्षा में जाएं तब ये नाम ध्यान में कर लें और कख्षा का मैं सभी टीचर्स से और धानाचारिय महोईदे से भी अनुरोद करना चाहूंगी कि सभी कख्षाओं पर भी अपनी निग्रानी रखें कख्षा का कख्ष कैसा सजाया है बच्चों ने इसके साथ कख्षा अनुशासन में रहती है कि नहीं सभी विशों का काम करके आती है कि नहीं ऐसा नहीं कि जो आपका कख्षा इंचार्द आप उसी विशा का काम करके आएंगे आप सभी विशों का काम करके आएंगे, सभी टीचर्स की बात मानेंगे, तब आप एक अच्छी कक्षा बनेंगे तो सभी बच्चे, हमें अपने स्कूल का जो environment है, मैं एक नया शब्द आपको आसिखाना चाहती हूँ print rich करना है, print rich, p-r-i-n-t print, r-i-c-h rich, print rich environment क्या होता है, जा कक्षा में दिवारों पर, जैसे अपने painting तो बाहर तो पहले से ही बनी हुई है, तो बाहर से हमारा विद्याले पहले से ही print rich है, तो अंदर आपको क्या करना है, अपने विशों के अलग-लग चार्ट हो गए, कोई motivational कोट का चार्ट हो गया, जिससे लगे कि कक्षा अच्छे, जैसा साहिते हम पढ़ते हैं, हमारी विजार धारा वैसे ही बन जाती है, तो इसलिए कक्षा का जो environment है, जब वो सारा print rich होगा, rich मतलब समृत्द, जब वो paint से rich होगा, समृत्द होगा, तब आपका जो मन है, वो घ लेते हैं थोड़ा सा विशे का, विशे के लिए, math, किस किस को पसंद है math, गिंती किस को आती है, गिंती सबी गो आती, बार भी कक्षा के कुछ बच्चों को गिंती नहीं आती है, वह हाथ ने उठा रहे हैं, कोई बात नहीं, आँ सिखाएंगे सबको, देखिए, जैसे कर दिए और हिंदी एम अक्षरह लेव में आप अख्षरह ग्यान सेखते हैं ऐसे ही गणित में अंग सें और यह थोड़े से टहीके से जह और करके छटी से स्टार्ट हो जाते पहले आप इसे गिंतिके रूम में सिखते हैं अब हम सटी से लेकर आगे 11-12 तक जो भी बच्चे पढ़ते हैं और आगे भी higher studies में भी हमें यह देखना होता है कि यह अंकों को गणित में स्थान कहां दिया गया है 9 और 10 वी कक्षा में विशेश रूप से आता है हो सकता है छटी साती में भी शुरू हो जाता हो जैसे आपके बैग में आपने समान रखा हुआ है पैन अलग जगह है पैंसिल अलग जगह है कोपी अलग जगह है ऐसे ही गणित में अंकों को भी अलग अलग जगह पे रखा हुआ है तो सबसे पहली जो हमारी संख्याई होती हैं, संख्याओं का जो समू है, जिने बच्चा किंती के रूप में सीख के आता है, जैसे आपकी कख्षाओं के रोल नंबर है, कहां से शुरू होते हैं बिटा? एक के बाद? दो दो के बाद? ती तीन के बाद? चार संख्याई आगे, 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 चलती रहेंगी? ये जो संख्याई है, इनके समू का नाम है प्राकृत संख्याई क्या नाम है? प्राकृत संख्याई प्रकृती, प्रकृती क्या होता है? नेचर पुद्रत नेचर नेचर से शब्ट बना है नेचुरल इंगलिश में इने बोला जाता है नेचुरल नंबर और हिंदी में बोलते हैं इनको प्राकरित संख्याओं प्राकरित संख्याओं में आपने खुद बताया क्या क्या हता है दुबारा बोलिए एक, दो, टी, चार, बाद, शे आगे, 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 संख्याय चलती जाएंगी सबसे छोटी प्राकृत संख्या कौन सी हुई? एक हुई, उसके बाद? तो इनको जब एक के बाद दो, दो के बाद दी, लिखते कैसे? एक कोमा लगा करके, जब आप इनके समूगों लिखोगे, एक कोमा दो, कोमा तीन, कोमा बोलने में तो नहीं आता, बोलने में रुकावट आती है, तो संख्याय जब आपको प्राकृत बतानी होगी, तो कौन सी संख्याय है? शाबाज पिर से बताईए, एक, दो, दी, चार, आपके ये चलती रहती है अनंत तक, क्योंकि गिंती अनंत तक चलती है, इंफिनीटी बोलते हो शब्द को, अनंत शब्द को क्या बोलते है, इंफिनीटी, क्या बोलना है? तो जब प्राकृत संख्याएं आपसे पूछी जाएंगी आप बताएंगे एक, दो, ती, चार, डेश, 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 अनंत तक डेश, डेश, डेश का मतलब है बीज में खूपसारी संख्याएं हैं, करोडों संख्याएं हैं, अंगिनत संख्याएं हैं पर हम उन्हें लिख नहीं सकते हैं प्रकृति ने जो भी चीज बनाई है वो पूरी बनाई है कोई चीज आदी अदूरी नहीं बनाई जैसे आपका रोलंबर ऐसे नहीं होता 3.2, 3.4, 3.5, 3.5 आपका रोलंबर कभी भी ऐसे नहीं होगा इंसान भी सब कुद्रत ने पूरे-पूरे बनाई है पेड़, पोदे, पाड़ सब पूरा बनाया है तो प्राकर संख्याओं में दश्मलों वाली संख्याओं कभी भी नहीं आती है अब ध्यान रखें एक के बाद अगली संख्या कौन सी होगी 2.2 के बाद 10 के बाद 11 अब एक बहुत अच्छी संख्याओं समू में नहीं आई है कौन सी संख्याओं समू में नहीं आई है शाबाज, कौन सी नहीं आई है 0 0 का कंसेप्ट दिया था आरिये भटने मान लोब आप से मैं पूछती हूँ बताओ भई इस समय आपके हाथों में कितने लटू है लटू नहीं है, एक भी नहीं है एक भी नहीं है तो खाली के लिए पहले कोई कंसेप्ट भी नहीं था वो कंसेप्ट हमारे महान भारते गणितके आरिये भटने दिया कि 0 जीरो दिया जब मेरे भारत ने तब दुनिया को गिनती आई यह गाना सुना होगा आपने नहीं सुना तो आज जाकर कि इसको सर्च करें और अवश्य सुने हमारी देश की सुस्कृति को दिखाता वास होगा यह पूर और पश्चिम पिक्चर से तो जीरो जब आज आती है इन समू में प्राक्रित पहले से थी उसमें जीरो को अगर मिला दें अब इस समू का क्या नाम हो जाएगा शाबाज का नाम होगा पूर्ण संख्याएं पूर्ण पूरी हो गई तो जिसने जीरो जोड़ी उसने सोचा पिए संख्याएं पूरी हो गई है पूर्ण संख्याएं यानि की Whole No. W.H.O.L.E. Whole No. ठीक है ? उसके बाद कुछ और भी संख्या रह गई है क्या कौन सी रह गई है माइनस वाली घटा वाली घटा को आप कैसे समझ सकते है एक तो जमीन के उपर मैं पहले एक इट रखू दूसरी इट रखू तीसरी रखू संख्या बढ़ती जा रही है एक दो तीन चार पांच छे जैसे स चटती है अगर मैं नीचे खोदना शुरू करदूं तो घट जाएगी माइनस एक फिर जादा गहरा हुगा यह दो फिट जादा गहरा हुगा शाबाज तो माइनस का निशान यह बताता है कि इसकी वैल्यू छोटी होती जा रही है घटती जा रही है ठीक है यह बीच में 0 इस तरफ जो संखिया होंगी इस तरफ आपकी संखिया होंगी वह गठ्टी चलेंगी वास्तिवी संखिया रेखा पर आप इनको दर्शा सकते हैं तो यह संखियां जया इनको कहा जाएगा पुर्णांक क्या कहा जाएगा यानिकी इंटीजर्स आइए जो अपने अपने पहले चप्टर में से भी बिलेंगी जाकर के देखते आज हम यह तीन ही संख्याओं में तो तीन ही सीखेंगे अब इसके बाद आपने बहुत सारे और भी नाम सुने हैं जैसे की समसंख्याओं और भाज्याओं और भाज्याओं और भाज्याओं और भाज्याओं और भाज्याओं और सरने गिंती और पाड़े भी आपको दिये थे है ना संख्याओं के वर्ग और घर भी दिये थे ये सा आरैं काम आप कौन से समों के उपर करे ओ करे ओ प्राक Lif wicked Messenger प्रौनाइट पर करे ओ किसमें से निकाल जाएं कहां से थूंड रहे हो ? सबसुप जहाँ से रूंड रहे हो ? कहां से थूंड रहे हो ? शाबाश, किसे ढूढ रहे हो? प्राकृत से ढूढ रहे हो? प्राकृत संख्याओं में जब अप ऐसी संख्याओं लेंगे जो दो के पहाड़े में आती है दो का पढ़ा बोलिये? दो वेरी गुड अनम तक चलता रहेगा ये कोंसी संख्याओं है? ये है समसंख्याए, कोंसी संख्या है, समसंख्याए और चोत smarter पाड़े वे नहीं आई, अब वो भी बतातीजी एक फी पाट व लो यह कोंची संख्याए होगी, बिश्वप संख्याए वो हम आपने सबसे पहले कोंची संख्याए सीख्याए है प्राकृत उसके बाद फूर फिर प्रान फिर सम विश्चप ठीक है पहाड़े याद करके आयो तो पहाडों में पहाडों के हेल्प से भी हम एक संख्या बना सकते हैं कई ऐसी जिद्धी संख्याइ होती है जो या तो कहेंगी मैं तो या तो एक का दोस्त बनूँगी या फिर खुद का दोस्त बनूँगी कोंसी है जिद्धी संख्याइ है पांच तेन पांच हो सकती है 17 हो सकती हो धारना पता रहे हो इन्हें कडित में क्या नाम दिया गया है प्राइम नंबर वैरीगोलिंग केज़ी वाग कर सकती है लेकिन कई संख्याइ और किसी से भाग नहीं होंगी और किसी से दोस्ती नहीं करेंगी कि इवाल खुद से भाग होगी जैसे एक ज़त Здесь कों को से संझ्ख्या हैं है एक बात का ध्याम रखे credit अब है क्वाज क्वां अप्धाय संख्या है तो से शुरू होती है एक को नहीं अब हाज जगाएं यह झालो दुनिए दुनिया में केवल वन है को रही इ कौना यूडञ क्या है उसके बाल चुरूँ होगा भाज्य का खेल तो अब भाज्य में कौन-कौन सी लग रही हैearं आपको जिनके दो दो ही दोस्त हैं दो के बाद चार लग रही है भायो को चार का दोस्त दो भी है दो के बाद तीर साथ नो नो है नो का कोई दोस्त नहीं है क्या नो किसी के बाड़े में नहीं आती बैरी गुड़ों कहे रहा है तीन के बाड़े में आती है नो तो अठ गई ठीक है तो आप सिस्टम को समझ गए है घर से अगला जब मैस का लेक्चर रहेगा उसे पहले आप 1 से 100 तक में सम संख्याए, विशम संख्याए, भाज्य, भाज्य कौन सी रह गई, जो अभाज्य की लिस्ट में नहीं आएगी जैसे आपने 2 और 3 को अभाज्य पता दिया, तो कौन सी बच गई, 4 रह गई, 5 उदर आगई, 6 इदर आएगी साथ उदर जाएगी, 8, 9, 10 इदर आजाएगी, फिर 11 उदर, तो इस तरीके से सूची बनानी है, आपको किस की सूची बनानी है सब की बनानी है, सबसे नंबर 1 प्राकरित, नंबर 2, 4, नंबर 3, नंबर 4, सम, नंबर 5, नंबर 6, भाज्य और नंबर 7, ठीक है आज के बाद कभी भी आपसे संख्याय पूछी जाएगे, तो पता दोगे, कौन कौन पता देगा बारवी वालों से तो मैं छड़े पिरट में पूछ लूगी, ठीक है और आप सब की कक्षा में दबाएगे, और इनके बारे में आपस मैं आपको बात करनी है हैं कई बच्चे कहते हैं कि याद नहीं होती है, पहारे याद नहीं होते है, हमें याद वही जी जो होते हैं जिसके बार में हम बात करते हैं जब भी पानी पीने जाएं, घर पे काव कर रहे हों, मेंटल रिवीजन रखें अपने दिमाद में, आज हमने जो सुना है उसको आज ही दोराओगे, तो साइकलोजी कहती है वो आपको पक्का याद रहेगा, ठीक है, फिर रिवीजन लेने हैं अपते में, महीने में, ठीक है, सबसे पहले हम सबसे जादा उसी दिन भूलते हैं, जब हम जिस दिन हम उसको सुनती हैं याद करते हैं, तो आज इनकी आपको पक्की भीजन करनी हैं, और सबको मल लगाना है, अब मैं आमन्दित करूँगी हमारे प्रदानाचारिय मोईदे को, मज़ते आएं और हमेरी से अब बहुत दिन हैं, तो आएं जाद रहे सम्वान के योगे, बहुत इनन्हेंती और करमत स्टाब मेंबर, और बहुत प्यालम सब्सक्राइब प्यारे पच्चों, जो हमने आउस का कॉंसेप्ट था हमारा, कि हर बच्चा स्टेज पर आएं, आज सटी के बच्चे स्टेज पर आएं थे, बड़ा अच्छा उनका परफॉर्मेंस रहा, और मैं उम्मित करता हूँ कि सभी बच्चे स्टेज पर आएंगे, और उनकी जो एजिटेशन है, वो मैं ये चाओंगा, कि हर रोज अलग-अलग टीचर यहां आ करके, जो बेसिक चीज़े अपने विशे की है, वो बच्चों को बताएंगा, इसमें एक बात का थुरा ज्यान रखना पड़ेगा, जैसे मैं मैं बता दिया, प्राकित संख्याई, पूर संख्याई, पूर्णा, यहां बच्चों ने सुन लिया, सम, भिशम, सारी बाते सुन लिए, लेकिन कल ये बाते बच्चे भूल जाएंगे, क्योंकि एक हमारा मेंटल, जो मानसिक रूप से है, याद करने का तरीका जो है, अगर आज हम उसको नहीं दुराएंगे, जैसे एडिक बना करके, और बकी बच्चे उन से उतार ले, तब जाके ये बात बढ़ेंगे, यह जो बोर्ट है अपना सामने वाड़ा, यहाँ स्केच पैन वंगवाके, मैं मैं इसके उपर लिखे रहा, उसमें से उतार लेंगे, यी थोड़ा सा कर लेंगे, तो बच्चों को याद हो जाएंगे, पाड़े कहें थे, बीश्तक के पाड़े सब बच्चों काने चाहिए, सब नियाद कर लिए, तो कक्षा इंचार्ज से मेरा निवेदल है, आज देखो, हर रोज पढ़ाई की जरूरत नहीं होती, पढ़ने के लिए पूरा साल होता है, सब्ता में एक दिन, थोड़ा साथ सब्जेक्ट इंचार्ज, कर्षा इंचार्ज, बच्चों का ये भी देखे, कि जो हमने पढ़ाया है, वो उनको याद है या नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमने पिछे पढ़ाया, आके हम भाग रहे हैं, पिछे वाले बच्चे बूलते जा रहे हैं, उसको चेक जरूर करते रहे हर सोवार को ये देखे कि पिछले अप्ते में जो पढ़ाया है, वो बच्चों को कितना याद है, तो मैत वाले सर और मैडम से निवेदन है, कि किसी भी कलास में जाकर के पाड़े, एक से पिछ तके पाड़े, उनको जरूर चेक करते रहें, बच्चों को याद है या नहीं है, इसी प्रकार इंग्लिश वाले टीचर जो है, वो बच्चों से संड़े मंडे जनवी फ़बरी, ये जब भी मुकाबिले बच्चों से सूनते रहें, और टेंस जो है, ये शिकने जरूरी है, तो उसके लिए मेरा निवेदन है, कल असोक सर या सुबा मेलम जो भी आना चाहें, यहां आ करके, सिंपल तरीके से, बच्चों के लेवल, दिमागी लेवल के बरापर आ करके, बच्चों को बताए, ताकि सब बच्चों को समझ में आए, इस प्रकार से यहां कल इंग्लिश का में मुकादिय करके, हम यह चाहते हैं कि बहुत जल्दी बेसिक चिज़े हमारे बच्चों को आ जाए, कोई भी अपसर आ के चेक करें, तो उनको यह लगना चाहिए, कि यह बच्चों में और इस स्टाप में वास्तों में दम है, ऐसे तुका नहीं लगया है, 29 मेरिट आई है, ऐसे तुका नहीं लगया है कि 100 परशन जल्द आया है, इस गाउं में भी, इस गाउं के बच्चों में भी, उनके पिडेंस के अंदर भी, टीचर के अंदर भी, यह जज़बा है कि हमने बच्चों को काम्याब करना है, तो बुझे अपर इमिद है कि हम इस झीड़ा है कि हम आई है, पूपल इस दिए भी,ज़बार, झाल जा भी, उनके बच्चों में भी...